जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 फरवरी और 17 फरवरी 2021 के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या योग होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, फिर वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, प्रेम जीवन, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 16 फरवरी का जो दिन है ये मंगलवार का दिन है और इस दिन शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है जो सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद षष्ठी तिथि शुरू हो जाएगी। इस दिन पूरा दिन रेवती नक्षत्र रहेगा। शुभ नाम का योग बनेगा सुबह तक, उसके बाद शुक्ल नाम का योग बनने वाला है। चंद्रमा रात्रि नौ बजे तक मीन राशि में रहेंगे और सूर्य कुंभ राशि में चल रहे हैं घनिष्ठ नक्षत्र में। इस दिन बड़े सुंदर योग बन रहे हैं, बहुत ही अच्छे योगों के साथ इस दो दिनों के लिए आपके लिए लाभ मिलने वाला है। जो सबसे उत्तम योग माने जाते हैं, सर्वार्थ सिद्धि योग बहुत ही उत्तम माना जाता है, अमृत सिद्धि योग और रवि योग, तीन तीन योग इस एक दिन में बनने वाले हैं। अब अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक है। 17 फरवरी का दिन ये बुधवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है। अश्विनी नक्षत्र रहेगा इस दिन, शुक्ल नाम का योग बनेगा। अब चंद्रमा की स्थिति मेष राशि में, चंद्रमा मेष राशि में आ चुके हैं और सूर्य कुंभ राशि में बैठे हुए हैं घनिष्ठ नक्षत्र में। इस दिन भी शाम तक रवि योग रहने वाला है। और अभिजीत मुहूर्त की बात की जाए तो अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर आपकी दिनचर्या में और जो ये जो योग बने हैं इनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर होने वाला है। चंद्रमा की स्थिति यहाँ आपके दूसरे और तीसरे भाव में है, यानी मीन राशि में है और मेष राशि में चंद्रमा है। अब यहाँ चंद्र और चंद्र और मंगल की युति हो रही है। देखिए, जब भी चंद्र और मंगल की युति होती है तो धन लक्ष्मी योग, महालक्ष्मी योग का निर्माण होता है और ऐसे में तीन शुभ योग भी बन रहे हैं, तो इनका तो प्रभाव बेहद अच्छा होने वाला है। अब दूसरे भाव के चंद्रमा और तीसरे भाव के चंद्रमा, ये कुछ नए तरह के परिवर्तन आपके जीवन में लेकर आए हैं। अब यहाँ पहला दिन जो 16 फरवरी का दिन है, इस दिन चंद्रमा आपके द्वितीय भाव धन भाव में होंगे और धन भाव में तो चंद्रमा होंगे ही होंगे, लेकिन साथ में अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग, इन तीन योगों का प्रभाव भी होगा। तो इनका प्रभाव आपके आर्थिक जीवन पर, अपनी योजनाओं को पूरा करने के लिए बहुत अच्छा होगा। आर्थिक तौर पर आप खुद को काफ़ी अच्छा महसूस करेंगे। सामाजिक गतिविधियों में आप शामिल होंगे, उनमें रुचि भी लेंगे और आपके व्यक्तित्व में अधिक निखार देखने को मिलेगा, व्यक्तित्व आपका निखरेगा। इस दिन आप सोच सकते हैं कि आप जिस भी काम से जुड़ेंगे या जो आपके रुके हुए काम थे, अगर आप उनमें प्रयास करते हैं तो निश्चित रूप से वो आपके सभी काम बन सकते हैं, रुके हुए काम आपके पूरे हो सकते हैं। इसीलिए प्रयास आपको करना है, क्योंकि काम तभी होगा जब आप प्रयास करेंगे। एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, गलत संगति, गलत संगति में रहने से बचें, गलत लोगों की सलाह मानने से बचें, क्योंकि उनकी सलाह से, उनके साथ रहने से आपके मान सम्मान पर आंच आ सकती है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है इस दिन आपको। परिवार में कुछ अगर मतभेद की स्थिति है तो उसे सार्वजनिक ना होने दें, उसे आप अपने तरीके से धैर्य के साथ सुलझाने का कार्य करें। खर्चे का योग भी बना हुआ है, तो फिजूल खर्ची हो तो उस पर नियंत्रण रखें, ज़रूरी खर्चे आप ज़रूर कर सकते हैं। कुछ जो आपके व्यावसायिक ऑर्डर होंगे वो समय के अनुसार पूरे हो जाएंगे, जिससे आपका मान सम्मान बढ़ेगा, मार्केट में आपकी एक छाप रहेगी। तो अपने कामकाज की वजह से आपका रुतबा भी इस दिन बढ़ने वाला है। कुछ अनुभवी लोगों से मुलाकात हो सकती है और ऐसे लोगों से मिलकर आप अपने अनुभव भी शेयर कर सकते हैं और उनके अनुभव को भी आप ध्यान में रख सकते हैं। तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी बात होगी। अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं, आयात निर्यात संबंधी किसी व्यवसाय से जुड़े हैं, तो उसके लिए ये समय काफ़ी विशेष होने वाला है, यानी विशेष रूप से सफल आप इस दिन रहने वाले हैं। पारिवारिक जीवन की बात करें तो देखिए मस्ती का माहौल रहेगा। आपकी मुलाकात भी कुछ लोगों से हो सकती है, जहां आपका आकर्षण ज़रूर हो सकता है किसी के साथ, और अपने परिवार के साथ यादगार समय बिताएंगे। सितारे आपके पक्ष में हैं। इस दौरान कोई व्यक्ति आपका काफ़ी करीबी बन सकता है, जिससे आप अपनी सभी बातों को शेयर करना चाहेंगे। अभी के लिए काम संबंधी चिंताओं को एक तरफ रखें और अपने जो ये अच्छे पल हैं, इन पलों का आनंद आपको लेना चाहिए। आपको कुछ नई बातें भी पता चलेंगी जो आपके लिए काफ़ी हितकर साबित होंगी। ये समय, ये दिन बहुत अच्छा आपके लिए, अनुकूलता लेकर आने वाला दिन आपके लिए कहा जा सकता है। अब 17 फरवरी का दिन चंद्रमा ने राशि बदली और चंद्रमा मेष राशि में आ गई। यहाँ चंद्र और मंगल की युति हुई। ये आपके साहस का भाव है, पराक्रम का भाव है।
और इस दिन धन की लक्ष्मी देवी का प्रभाव आपके लिए ज़रूर होने वाला है। ये दिन आपके लिए कुछ नई सौगातें लेकर आया है। जैसे नौकरी करते हैं आप तो आपके ऑफिस में जो उलझे हुए मामले थे वो क्लियर हो जाएंगे, जिससे मन प्रसन्न हो जाएगा। जो एक भार था मन पे वो आपका कम हो जाएगा। आपको आपके कार्य क्षमता के आधार पर सफलता मिलेगी, प्रशंसा मिलेगी। आप कुछ नए तरीकों को अपनाने की कोशिश भी करेंगे और नए कारोबार की शुरुआत करने जा रहे हैं तो सबसे पहले काम आपको करना है अपने घर के बड़े बुजुर्ग की राय ज़रूर लेनी है, उनको ज़रूर शामिल करना है। अगर आप अपने घर के बड़े बुजुर्ग को शामिल करते हैं तो ज़रूर फ़ायदा होगा और बिजनेस भी आपका अच्छे तरीके से चलेगा। इस दौरान संतान पक्ष से कोई खुशखबरी आपको मिल सकती है जो मन को गदगद कर जाएगी। मन आपका बड़ा प्रसन्न हो जाएगा। इनकम में निश्चित रूप से बढ़ोतरी होगी। पैसे की वजह से कोई परेशानी नहीं होने वाली है, कोई काम नहीं रुकने वाला है। काम में भी आपका मन लगेगा और खाने पानी खाने पीने की चीज़ों की तरफ भी आप काफ़ी आकर्षित रहने वाले हैं। अपने दोस्तों के साथ भी अच्छा टाइम, क्वालिटी टाइम जिसको बोलते हैं, वो टाइम आप स्पेंड कर सकते हैं। सारे काम बड़ी ही आसानी से पूरे होने वाले हैं। कोई आपको कमी दिखाने का प्रयास करे तो ये आपसे बर्दाश्त नहीं होता, तो इन चीज़ों को थोड़ा सा आपको कंट्रोल में करना है। कोई हो सकता है कोई आपको गुस्सा दिलाने की कोशिश कर सकता है और इस चीज़ को थोड़ा सा आपको ध्यान ज़रूर रखना होगा। इस दौरान अगर कोई आपके बारे में केवल अच्छी बातें बोलता रहता है तो आप सुनते रहते हैं, लेकिन अगर कोई बुरी बातें बोलता है तो आप नहीं सुन पाते हैं। तो हर चीज़ को, बातें को सुने, अपनी कमी और अपनी अच्छाइयाँ दोनों को आप पहचानें, तभी आप और अधिक आगे बढ़ सकते हैं। प्रेम संबंध अच्छा रहेगा और घर परिवार का माहौल भी अच्छा रहेगा। अब बात आती है अंत में उपाय की। तो आप क्योंकि अभी गुप्त नवरात्रि चल रहे हैं, तो इस गुप्त नवरात्रि में आप इन दो दिनों के अंतराल में किसी भी दिन अगर 16 फरवरी को दें तो भी बहुत अच्छा रहेगा। माँ दुर्गा को एक कपूर और छः लौंग की आहुति दे दें, निश्चित रूप से सभी काम आपके बन सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।